भारत में विबिन्न विबिन्न प्रकार के दालों का पैदावार होती है हर राज में अलग-अलग दाले खाने का प्रचलन है सभी दालों के अपने-अपने खास फाइदे होते हैं इनी दालों में से एक है मौंग की दाल आज हम आपको मूंग की दाल खाने के फाइदों के बारे में बताएंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फिटनेस पंडा के आज के इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे हरे मूंग के दाल खाने के फाइदे सबी दालों में प्रोटीन बहुत ही ज्यादा मातरा में पाया जाता है मौंग की दाल दो प्रकार की होती है पहली पीली और दूसरी हरी पीली मौंग की दाल दुली हुई और बिना चिलके के होती है जबकि हरी मौंग की दाल चिलकों के समेत होती है हरी मौंग की दाल को साबुत मौंग भी कहा जाता है मौंग की दाल को खाने के अलावा इसका हलवा भी बनाया जाता है मौंग की दाल खाने में जितना स्वादिष्ट होती है सेहत के नजरिये से भी उतना ही ज्यादा फाइदेमन मानी जाती है मौंग की दाल पेट के लिए भी काफी लापकारी मानी जाती है यह शाकाहरी लोगों की पसंदिद्धा दालों में से एक है मौंग की दाल में 50% तक प्रोटीन होता है इसमें फाइबर और कार्बोहाइडर्स भी बहुत अच्छी मातरा में पाये जाते हैं इसके अलावा मौंग की दाल में विटामिन्स, फॉस्फरस और मिनरल्स भी पाये जाते हैं इस सेहत में दाल का आप सूप भी बना कर पी सकते हैं बिमार लोगों को पीली मौंग दाल खाने की सला डॉक्टर हमेशा देते हैं गर्बवती महिला के लिए बहुत लापकारी गर्बवती स्त्रियों के लिए मौंग की दाल का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि यह ना सिर्फ उर्के लिए फाइदे मन है बलकि होने वाले बच्चे के लिए भी लापकारी होती है इसलिए गर्बवती महिला हफते में कम से कम 3 दिन मूग की डाल को जरूर खाएं कमजोरी दूर करे मूग की डाल शरीर में ताकत पैदा करती है इसलिए बिमार लोगों को मूग की डाल खाने की सला डॉक्टर देते है मूंग की दाल का सेवन करने से मरीज को बहुत जल्दी फाइदा होता है अगर कोई विक्ति आयन की कमी से जूच रहा है तो उसे अपने भोजन में मूंग की दाल को शामिल करना चाहिए यह शरीर को कमजोरी को दूर करता है पेट के लिए लापकारी मूंग की दाल पचने में बहुत ही आसान होती है कपस की समस्या से परिशान लोगों को मूंग की दाल जरूर खानी चाहिए इससे पेट सही रहता है पीली मूंग दाल में फाइवर, प्रोटीन, आयन बहुत ही बढ़िया मातरा में होते हैं यह दाल दूसरी दालों के मुकाबले ज्यादा हलकी होती है इसलिए इसे आप बड़ी ही आसानी से हज़म कर सकते हैं ज्यादा पसीना आने पर मूंग की दाल का पाउडर पानी में मिलाकर मालिश करे इससे ज्यादा पसीना आने की समस्या से चुटकारा मिलता है वजन कम करे एक कप पकाई गई मूंकी दाल में 100 से कम कैलोरी होती है इस दाल में पोटेशियम, कैल्चियम एवं विटामिन B कॉम्पलेक्स होता है लेकिन फैट न के बराबर पाया जाता है इसके सेवन से पेट भरा-भरा सा महसूस होता है और आपको लंबे सबय तक भूक नहीं लगती रात को रोटी के साथ मूंकी दाल को खाना चाहिए इससे आपको धेर सारे पोशक तत्व प्राप्त होंगे और वजन कम करने में मलद मिलेगी कोलेस्टरॉल के लिए अच्छा मूंकी दाल में फाइबर होता है जो शरील से फाल्तू कोलेस्टरॉल को कम करता है जो लोग कोलेस्टरॉल को कम करना चाहते है उन्हें मूंकी दाल जरूर खानी चाहिए बच्चों के लिए फाइदे मन इसमें पोशक तत्व भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं जो बच्चों से लेकर बड़े सभी के लिए फाइदे मन होते हैं बच्चों के विकास के लिए सारे नूट्रियन्स की जरूरत होती है जिसे मूंकी दाल के सेवन से पूरा किया जा सकता है इसलिए बच्चों को मूंकी दाल जरूर खिलाए स्किन के लिए अच्छा मूंग की दाल को खाने से आप स्किन कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी बच सकते हैं जब आप दूप में जाते हैं तो सूरज की अल्ट्रा वायलेट किरने से पुल्यूशन की वज़े से फ्री रेडिकल सेल्स आपकी स्किन में प्रवेश करने लगते हैं जिससे आपकी स्किन डैमेज होने लगती है मूंग दाल में एंक्टि अप्षिडन पाय जाते हैं जो free radical cells से लड़ते हैं और आपको skin cancer से बचाते हैं Blood pressure control करे मूंग दाल के 7 से blood pressure control में रहता है यह sodium के प्रभाव को कम करता है जिससे blood pressure ज्यादा नहीं बढ़ता दिल के मरीजों को मूंग की दाल जरूर खानी चाहिए यह दिल के लिए काफी फाइदे मन माना जाता है दाद खाज खुजली दूर करे चिलके वाली मूंग की दाल को पीस ले फिर इसका लेप बना कर दाद खाज खुजली वाली जगा पर लगाए इससे आपको काफी आराम मिलता है मुझे आशा है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आए होगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिए अगर आपके कुछ सुझाव है उसे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले और अगर आपने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे ताकि ऐसे ही फाइदेमंद वीडियो आप तक पहुँच सके शुक्रिया धन्यवाद जय है